नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जो है एक बार फिर से नारदा केस को लेकर ममता बनर्जी को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि अब कोलकाता हाईकोर्ट ने नारदा केस में सुनवाई के लिए 5 जजों की टीम की गठित कर दी है। जी हां, अब आपको बताते हैं चले कि 24 मई को नारदा केस की सुनवाई को लेकर ये 5 जजों की बेंच इस मामले पर सुनवाई करेगी और तब तक टीएमसी के इन 4 नेताओं को नजरबंद घर में रहना होगा। जी हां, ममता बनर्जी की मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई दिखाई पड़ रही हैं, क्योंकि जिस तरीके से अगर हम शुरुआती दौर की बात करें तो सरकार बनाने के बाद से ही लगातार ममता बनर्जी हर तरफ से घिरती हुई दिखाई पड़ी हैं, क्योंकि बंगाल हिंसा को लेकर जिस तरीके से बंगाल में जो तांडव हम पिछले 1.5 महीने से देख रहे हैं, अब ये तांडव रुका भी नहीं था कि एक और मुसीबत ममता बनर्जी के सामने आन पड़ी थी, और वो ये कि बंगाल में जो लगातार अब तक भ्रष्टाचार का काम किया गया था, जो अब तक लंबे समय से घोटालेबाजी की जा रही थी, इसको लेकर टीएमसी के नेताओं पर गाज गिरी थी, जिसके बाद राज्यपाल से अनुमति मिलने के बाद सीबीआई के अधिकारियों ने 17 मई को टीएमसी के इन 4 बड़े नेताओं के घर पर छापेमारी हालांकि की थी, जिसके बाद से ही लगातार ममता बनर्जी बौखलाती हुई दिखाई पड़ी थी। किस तरीके से हमने देखा था कि ममता बनर्जी अपने टीएमसी के 4 नेताओं के साथ, जबकि सिर्फ और सिर्फ सीबीआई की टीम पूछताछ के लिए उन नेताओं को लेकर आई थी, लेकिन ममता बनर्जी ने किस तरीके से सीबीआई दफ्तर के बाहर अपने गुंडों से हंगामा मचाया, ये हमने देखा था। और किस तरीके से ममता बनर्जी खुद अधिकारियों पर दबाव बनाने का काम कर रही थी, उन्हें गाली गलौज किया जा रहा था। लेकिन अब आपको बताते चले कि ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि इस मामले को कोलकाता हाईकोर्ट ने बड़ी बेंच पर सौंप दिया था और अब आपको बता दें कि 5 जजों की बेंच इसको लेकर तैयार कर ली गई है। हालांकि लगातार कोलकाता हाईकोर्ट में 2 बार हुई सुनवाई को लेकर कोर्ट पहले से ही ममता बनर्जी को फटकार लगा चुका है कि आखिर कैसे ममता बनर्जी मुख्यमंत्री होने के नाते इतना बड़ा जो हंगामा प्रदेश में मचा हुआ है कैसे वो मचा सकती हैं और किस तरीके का यह गांधीवाद शांतिप्रिय प्रदर्शन आप इसको कहते हैं, क्योंकि जिस तरीके से पिछली बार हमने देखा था कि कैसे कोर्ट में सुनवाई के दौरान ममता का पक्ष रखने वाले सिंघवी लगातार ये दलीलें दे रहे थे कि ममता बनर्जी एक शांति प्रिय प्रदर्शन कर रही थी और गांधीवाद के तौर पर यह प्रदर्शन किया जा रहा था, जिसको लेकर कोर्ट ने साफ तौर पर ममता बनर्जी को फटकार लगाते हुए पूछा था कि इस तरीके की जो आगजनी प्रदेश में की जा रही है, आखिर ये कौन सा गांधीवाद प्रदर्शन है। लेकिन लगातार बार बार सिंघवी झूठी दलीलें कोर्ट में पेश करते हुए दिखाई दिए, जिसको लेकर अब ये मामला बड़ी बेंच को सौंप दिया गया था। और अब इस मामले को लेकर आपको बता दें कि 24 मई को 5 जजों की बेंच इसमें सुनवाई करने वाली है, जिसमें chief justice Rajesh Bindal, justice IP Mukherjee, justice Harish Tandon, justice Sumen Sen और जस्टिस अरिजीत बनर्जी इसमें अपनी सुनवाई करेंगे। इस दौरान कोर्ट में अपनी अपनी दलीलें रखेंगे, जिसको लेकर ये साफ तौर पर कयास लगाए जा रहे हैं कि अब किसी भी वक्त ममता बनर्जी के 4 गुंडों की गिरफ्तारी हो सकती है। हालांकि ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि ममता बनर्जी से भी इस पूरे मामले को लेकर पूछताछ होगी, क्योंकि पिछले 10 सालों से ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री रही हैं और उन्हीं के सानिध्य में लगातार कटमनी सिंडिकेट के तमाम मामले हमने पश्चिम बंगाल में देखे हैं। हालांकि लगातार ममता बनर्जी अपने नेताओं को बचाने के लिए खुद की गिरफ्तारी करने की भी बात कहती दिखाई दी थी, लेकिन इसको लेकर भी लगातार ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं, क्योंकि उनके खिलाफ भी जांच को बाधित करने का आरोप सीबीआई के अधिकारियों ने लगाया है। तो साफ तौर पर अब ममता बनर्जी को बड़ा झटका लगने वाला है। हालांकि आपको बता दें कि लगातार जो टीएमसी के 4 ये नेता है, फिरहाद हाकिम, सुब्रत मुखर्जी, मदन मित्रा और Sovan Chatterjee फिलहाल हाउस अरेस्ट में है और एम्स के डॉक्टर की निगरानी में है, क्योंकि जिस तरीके से गिरफ्तारी के बाद से ही लगातार ये मंत्री, ये नेता स्वास्थ्य का हवाला देते दिखाई पड़ रहे थे और इसी को ध्यान में रखते हुए कि कहीं ये जांच की आंच से बचने का कोई बहाना ठीक वैसे ही जैसे ममता बनर्जी ने चुनाव के दौरान किया था वो ना हो, इसी को ध्यान में रखते हुए अब एम्स से Delhi एम्स के डॉक्टर लगातार इसकी निगरानी कर रहे हैं, जो कि अब साफ तौर पर दूध का दूध पानी होगा, दूध का दूध और पानी का पानी होगा कि आखिर वाकई ये टीएमसी के नेता बीमार हैं या सिर्फ और सिर्फ जान से बचने के लिए बहाना बनाया जा रहा है। तो लगातार ममता बनर्जी की मुश्किलें कम होने की बजाय दिन प्रतिदिन बढ़ती हुई दिखाई पड़ रही हैं, लेकिन बावजूद ममता बनर्जी इसमें अपनी गलतियां स्वीकार करने के सिर्फ और सिर्फ तमाम तरह की बयानबाजी देती हुई दिखाई पड़ रही हैं, सिर्फ और सिर्फ इसे BJP की साजिश बताती हुई दिखाई पड़ रही हैं, जो कि वाकई बेहद शर्मनाक है। हालांकि ममता बनर्जी की मुश्किलें पहले से ही बड़ी बंगाल में दिख रही थी, क्योंकि जिस तरीके से बंगाल में जो पिछले 1.5 महीने से नरसंहार किया जा रहा है, खूनी खेल बंगाल में किया जा रहा है, इसको लेकर केंद्र सरकार की ओर से कई बार ममता बनर्जी को फटकार लग चुकी है। लेकिन जिस तरीके से जो तानाशाह रवैया ममता बनर्जी अख्तियार की हुई है, जिस तरीके से पीएम Narendra Modi की बैठक में वो मुझे ना बोलने देने का आरोप लगाते हुए दिखाई पड़ रही है, जिस तरीके से अपने ही डीएम को कैसे मीटिंग के दौरान उन्हें बोलने से रोका जाता है ममता बनर्जी की ओर से, ये दरअसल साफ तौर पर दर्शाता है कि ममता बनर्जी सिर्फ और सिर्फ अपना तानाशाह चलाना चाहती हैं। और अब जो उनके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, जो उनके खिलाफ कुछ भी बयानबाजी कर रहे हैं, तो देखिए कैसे बंगाल में उन लोगों को खुलेआम पीटा जा रहा है, खुलेआम मारा जा रहा है। लेकिन अब जब खुद टीएमसी के नेताओं की हकीकत सामने आई, जब उनके पुराने चिट्ठे पर्चे खुलने लगे, तो देखिए कैसे ममता बनर्जी दौड़ती भागती सीबीआई दफ्तर पहुंची अपने टीएमसी को नेताओं को बचाने के लिए। लेकिन जिस मुख्यमंत्री को बंगाल में उन पीड़ित परिवारों से मुलाकात करनी चाहिए थी जिसके परिवार उजड़ गए, जिसका बेटा मर गया, जिसके पिता और माता मर गई, लेकिन बजाय उनके परिवारों से मिलने के ममता बनर्जी सिर्फ और सिर्फ यहां पर एक बार फिर से पक्षपात करती हुई दिखाई पड़ी है, जो कि साफ तौर पर बेहद ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ज्यादा शर्मनाक है। हालांकि इन तमाम वाक्यों को लेकर ही लगातार लोग बंगाल में राष्ट्रपति शासन की मांग करते आ रहे हैं और इसको लेकर राज्यपाल से लगातार ये मांग की जा रही है। जो बंगाल की आम जनता है वो किस तरीके से राज्यपाल से दुहाई लगा रही है कि प्लीज हमारी मदद कीजिए, हमारे जो परिवार उजड़ गए हैं, जो हमारे परिवार के मेंबर बंगाल से बाहर चले गए हैं, उनके लिए कुछ कीजिए। लेकिन बजाय उनके लिए कुछ करने की, देखिए कैसे ममता बनर्जी ने राज्यपाल जो लगातार बंगाल में पीड़ित परिवारों का दर्द सुन रहे थे उनके ऊपर हमला करा दिया। राजभवन के बाहर किस तरीके से भेड़ बकरियों का प्रदर्शन कराया गया, वो भी 144 धारा लागू होने के बाद। और यहाँ पर सबसे अहम भूमिका जो संदिग्ध रूप से दिखाई पड़ रही है वो है बंगाल पुलिस की, क्योंकि बंगाल पुलिस जिस तरीके से ममता बनर्जी के इशारों पर इस वक्त काम कर रहा है, ये वाकई बहुत ज्यादा शर्मनाक है कि कैसे आप सोचिए खुद कानून व्यवस्था बताने वाले लोग कैसे खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं, खुलेआम किस तरीके से नियमों का उल्लंघन किया जा रहा है। लेकिन अब इन तमाम जो तमाम एक के बाद एक जो मामले सामने आए थे, जो एक के बाद एक ममता बनर्जी के असलियत जो सामने आई थी, इसको लेकर अब साफ तौर 5 जजों की बेंच इसमें सुनवाई करेगी, जिसमें साफ तौर पर ममता के जो वकील ममता के पक्ष से जो होंगे उनसे तमाम सवाल जवाब पूछे जाएंगे। और जिस तरीके से पिछली 2 बार में कोलकाता हाईकोर्ट ममता बनर्जी से ये साफ तौर पर फटकार लगा चुकी है कि हम इसकी निंदा करते हैं कि आप मुख्यमंत्री होने के नाते बंगाल की इन स्थितियों पर कुछ भी करने के बजाय सिर्फ और सिर्फ तमाम तरह का भ्रम फैला रही हैं, बयानबाजी कर रहे हैं। लेकिन अब आपको बताते चले, ये 5 जजों की बेंच 24 मई को नारदा केस घोटाले मामले को लेकर इस पर सुनवाई करेगा, जिससे साफ तौर पर यह कयास लगाए जा रहे हैं कि अब किसी भी वक्त ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। और ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि अब नारदा केस को लेकर ईडी का भी इस पर हस्तक्षेप शुरू हो चुका है और ईडी भी इस पूरे मामले को लेकर जांच कर रही है कि आखिर कौन कौन सी अवैध संपत्तियां इन नेताओं के पास हैं। तमाम जगहों पर छापेमारी लगातार की जा रही है, इन तमाम नेताओं के परिजनों से और रिश्तेदारों से भी पूछताछ जारी है। तो साफ तौर पर अब शिकंजा ममता बनर्जी के खिलाफ कस चुका है। जो ममता बनर्जी सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलने का काम अब तक कर रही थी, अब उनकी खैर नहीं होने वाली है, क्योंकि साफ तौर पर बंगाल में किसी भी वक्त राष्ट्रपति शासन लगना ये तय है, क्योंकि जिस तरीके से ममता बनर्जी बिना विधायक बने एक मुख्यमंत्री पद पर बैठकर तमाम तानाशाह करते हुए दिखाई पड़ रही हैं। हालांकि उन्होंने अपने पद को बचाए रखने के लिए भवानीपुर सीट से लड़ने का मन जरूर बनाया हो, लेकिन आपको बताते चले जो चुनाव के बाद से लगातार हिंसा बंगाल में देखी जा रही है, इसका जवाब अब प्रदेश की जनता ममता बनर्जी को देगी, जिसका नतीजा साफ तौर पर यह होगा कि अब ममता बनर्जी को अपने मुख्यमंत्री पद से भी हाथ धोना पड़ेगा। तो साफ तौर पर एक एक करके जो तमाम हरकतें ममता बनर्जी के सामने आई हैं, जो तमाम शर्मनाक हथकंडे ममता बनर्जी के सामने आए हैं, अब इसका हिसाब किताब किया जाएगा, क्योंकि अब नारदा केस घोटाले मामले को लेकर 24 मई को 5 जजों की बेंच इसकी सुनवाई करेंगी। हालांकि तब तक ये टीएमसी के 4 नेता फरहाद हाकिम, सुब्रत मुखर्जी, मदन मित्रा और Sovan Chatterjee नजरबंद रहेंगे, यानी कि हाउस अरेस्ट रहेंगे। और फिलहाल इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।